नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा करता हूं कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। और दोस्तों यहां से मिलने वाला डीप analysis और बेस्ट prediction जिसकी दम पर आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों विनिंग कर पा रहे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बेल्जियम और स्पेन के बीच खेले जाने वाले t10 मुकाबले के बारे में। जैसा कि दोस्तों आपको मालूम है लीग मैच का आज लास्ट मुकाबला है, यानी मैच नंबर दोस्तों ये 20 आज का होने वाला है। दोस्तों ये दोनों ही टीमों के बारे में अब तक बात करें तो कैसे कैसा अब तक इनका परफॉर्मेंस रहा है। दोस्तों बेल्जियम की बात करें तो अभी तक बेल्जियम छः मुकाबले खेल चुका है। दोस्तों इसमें से पाँच मुकाबले इन्होंने जीते हैं और एक ही मुकाबला अभी तक हारा है। दोस्तों 10 पॉइंट के साथ ये पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पर बनी हुई है। वहीं अगर बात करें दोस्तों स्पेन टीम के बारे में तो ये भी अभी तक छः मुकाबले खेल चुकी है। छः में से चार मुकाबले दोस्तों इनमें जीते हैं, एक मुकाबला हारा है और दोस्तों एक मैच का कोई परिणाम नहीं निकला है। यानी दोस्तों नौ पॉइंट के साथ ये पॉइंट्स टेबल में दूसरे नंबर पर बनी हुई है। यानी आज का मुकाबला दोस्तों बेल्जियम और स्पेन के बीच, यानी पहली और दूसरी पॉइंट्स टेबल में पहले और दूसरे नंबर के लिए आज ये भिड़ंत होने वाली है। और दोस्तों यदि हेड टू हेड टीम के बारे में बात करें, यानी दोनों ने आपस में जो मुकाबला खेला है उसमें क्या हाल रहा है, तो यहाँ पर दोस्तों बेल्जियम ने चार विकेट से इस मुकाबले में बाजी मारी थी। दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं दस हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे। जैसा कि दोस्तों हमने पह, हम पहली वीडियो से कवर कर रहे हैं और हर मैच में हम आपके लिए दस हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे लेकर आते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में भी हम आपके लिए दस हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे लेकर आए हैं। दोस्तों इसको जीतने के लिए आपको सिर्फ करना इतना सा है कि हमारे द्वारा पूछे गए दो क्वेश्चंस का आपको सही सही जवाब देना है और दोनों आंसर सही निकालने पर आपको दस हज़ार रुपये का सीधा प्राइज मनी ट्रांजैक्शन किया जाएगा। दोस्तों ये दोनों ही क्वेश्चन हम दोस्तों आगे आपसे पूछने वाले हैं। बने रहिए दोस्तों वीडियो के अंत तक और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और दोस्तों अब ipl भी स्टार्ट होने वाला है। दोस्तों ये प्राइज़ मनी दस हज़ार रुपये से हम बढ़ाकर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा करने वाले हैं। दोस्तों तो प्राइज़ मनी जीतने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और दोस्तों सबसे पहले आप आंसर देकर अपनी प्राइज़ मनी बुक कर लें। दोस्तों बात करें यदि अपन विकेट कीपरिंग के बारे में, यानी यहाँ से अपन अपन दोस्तों अब विकेट कीपर से अपन शुरुआत करने वाले हैं, किस प्लेयर को अपन टीम में रखना है और किस प्लेयर को टीम में यहाँ पर छोड़ना है। दोस्तों बात करें ना तो यहाँ पर अपन देखते हैं t10 cricket में अपन निश्चित तौर पर अपन चाहते हैं टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हमारी टीम में खेलें। लेकिन अगर हम आपसे बात करें तो पिछले जो अभी तक टूर्नामेंट यहाँ पर हुआ है दोस्तों, सभी टीम लगभग छः छः सात सात मुकाबले खेल चुकी हैं। यानी दोस्तों बात करें तो इनकी एवरेज विकेट दोस्तों छः और सात एवरेज विकेट निकल कर आया है। यानी कि दोस्तों छः और सात का एवरेज विकेट होने का मतलब ये है कि लगभग लगभग सभी बल्लेबाजों की यहाँ पर बैटिंग आ पा रही है। तो दोस्तों अब शुरुआत करते हैं अपन विकेट कीपिंग के साथ में। यहाँ पर आपको पहला नाम दिखाई दे रहा है दोस्तों ए अहमद का, 96% लोगों ने इन्हें सिलेक्ट किया हुआ है। 223 पॉइंट इनके आपको दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों अच्छी बात यह है कि ये विकेट कीपिंग के साथ साथ ओपन करने टीम के लिए आते हैं। और दोस्तों ओपन करने का मतलब यह है कि ये हमें काफ़ी अच्छे पॉइंट अर्न करा कर देने वाले हैं। हम दोस्तों इसके ऊपर कैप्टन और वाइस कैप्टन यानी हम ग्रैंड लीग में इन्हें ट्राई करने वाले हैं। दोस्तों यदि ए अहमद के बारे में बात करें पिछले पांच मुकाबलों के बारे में, तो दोस्तों लास्ट मुकाबले में इन्होंने 27, उससे पहले भी 27 रन इनके बल्ले से निकले थे। हालांकि इससे पहले के दो मुकाबले दोस्तों इनके काफ़ी ज़्यादा ख़राब गए थे और दोनों बार ये डक पर आउट हुए थे। तो दोस्तों उससे पहले 45 का रन ये बना चुके हैं। यानी दोस्तों एक बार अगर इनको शुरुआत मिल जाती है तो दोस्तों बड़ा स्कोर करने में ये प्लेयर सक्षम है। वहीं अगर बात करें दोस्तों बेल्जियम के एक विकेट कीपर के बारे में जिनका नाम है ए राजा, दोस्तों छठवें नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आते हैं। और दोस्तों बल्ले से इतने कोई खास रन इनके नहीं हैं, लेकिन जो आपको यहाँ पर ये पॉइंट दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, ये पॉइंट इनके स्टंपिंग बात करें रन आउट और दोस्तों कैच के आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। बल्ले से दोस्तों बिल्कुल भी रन नहीं निकले हैं। पिछले छः मैचों में इनकी एक बड़ी पारी आई है सत्ताईस रन की, बाकी इसके अलावा दोस्तों इनकी कोई बड़ी पारी नहीं है। तो आप हेड टू हेड टीम में इन्हें ड्रॉप बिल्कुल कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों बैटिंग के बैटिंग डिपार्टमेंट के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं के लाल की। दोस्तों लगभग 92% लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया हुआ है। और दोस्तों आपको बता दें पॉइंट भी इनके 223 इस टूर्नामेंट में यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों ये बल्लेबाज पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आता है और साथ साथ दोस्तों बॉलिंग भी ये टीम के लिए कर कर देता है। दोस्तों बल्ले से कोई ज़्यादा खास परफॉर्मेंस अभी तक नहीं निकला है पिछले पाँच मुकाबलों में। हालांकि इससे पहले जो सीरीज इन्होंने खेली थी उसमें काफ़ी शानदार ये प्लेयर रहे थे और वही कारण रहा है कि ये साढ़े नौ क्रेडिट के हैं। दोस्तों इन पांच मुकाबलों, पिछले पांच मुकाबलों की यदि बात करें दोस्तों तो चार ग्यारह जीरो जीरो और दोस्तों एक मैच में बैटिंग नहीं आई है। यानी दोस्तों बल्लेबाजी बिल्कुल भी अच्छी इनके द्वारा नहीं हुई है। हालांकि दोस्तों बॉलिंग की बात करें तो पिछले पांच मुकाबलों में पांच विकेट निकाल चुके हैं, यानी लास्ट मुकाबले में इन्हें कोई विकेट नहीं मिला, उससे पहले एक एक और दोस्तों उससे पहले भी कोई विकेट नहीं मिला और दोस्तों लास्ट मुकाबले में तीन विकेट इनको मिले थे। यानी दोस्तों आप इनको अगर टीम में रखना चाहते हैं तो आप captain vice captain grand league में बिल्कुल भी इनको ना रखें और हेड टू हेड टीम में दोस्तों आप इनको प्लेइंग इलेवन जरूर दे सकते हैं। वहीं अगर दोस्तों बात करें अपन एस भट्ट के बारे में, तो दोस्तों आठ परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है और पिछले दो मुकाबले ये लगातार नहीं खेले हैं, हालांकि उससे पहले भी इनके बल्ले से कोई स्कोर नहीं हुआ है, तो आप इन्हें बेशक दोस्तों ड्रॉप ही कर सकते हैं। दोस्तों बात करें अगले बल्लेबाज बेल्जियम के एस शेख के बारे में। दोस्तों टीम के कप्तान होने के साथ साथ ये तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं। दो सौ तेरह इनके पॉइंट्स हैं। और दोस्तों बात करें तो ग्रैंड लीग और हेड टू हेड टीम में आप इन्हें हंड्रेड परसेंट कैप्टन और वाइस कैप्टन के रूप में ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये अभी तक पिछले पाँच मुकाबलों की हम बात करें तो इनको अच्छा स्टार्ट मिलता है और दोस्तों कुछ पारियों में इनके रन भी अच्छे हैं। यानी पिछले मुकाबले में इन्होंने चौंतीस रन बनाए थे, उससे पहले दोस्तों बारह, उससे पहले बाईस और उससे पहले चौबीस रन इनके बल्ले से निकले हैं। दोस्तों बैटिंग करने के साथ साथ ये बॉलिंग भी टीम के लिए कर कर देते हैं। दोस्तों पिछले पाँच मुकाबलों में ये तीन विकेट निकाल चुके हैं। बात करें दोस्तों अगले बल्लेबाज के बारे में, दोस्तों यहाँ पर नाम आपको दिखाई दे रहा है एम लतीफ़। दोस्तों एम लतीफ़ छठवें नंबर पर ये बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं और दोस्तों पिछले तीन मुकाबले इन्हें टीम में प्लेइंग इलेवन नहीं मिली है, हालांकि उससे पहले भी दोस्तों इनके बल्ले से कोई ज़्यादा खास रन नहीं निकले हैं। यानी कि दोस्तों यदि आज भी ये टीम में रहते हैं तो इनके बल्ले से रन ज़्यादा नहीं निकले हैं। आप इन्हें हेड टू हेड में भी ड्रॉप कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद अपन बात करते हैं मिल्स के बारे में। दोस्तों मनोज मिल्स उनतीस के लगभग परसेंट लोगों ने इन्हें सिलेक्ट किया हुआ है। दोस्तों बात करें ना चौथे नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आते हैं, लेकिन पिछले चार मुकाबलों में तीन तो दोस्तों इनके डक ही हैं और एक मैच में दोस्तों इनके चार पॉइंट्स हैं और बाकी जो एक सौ छब्बीस आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों ये कैच और बात करें तो कैच की और फील्डिंग के पॉइंट इनके दिखाई दे रहे हैं। हालांकि एक मैच में इन्होंने बॉलिंग की थी और वहां पर इन्होंने एक विकेट निकालकर टीम के लिए भी दिया था। दोस्तों इतना कोई खास प्लेयर ये है नहीं, अगर आप अगर आप टीम बना रहे हैं तो निश्चित ही आप बल्लेबाजों को हेड टू हेड के लिए दोस्तों तीन प्लेयर और ग्रैंड लीग के लिए आप चार प्लेयर ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों ये चौथा प्लेयर अभी हम आगे आपको बताने वाले हैं। दोस्तों बात करें यदि इसके बाद जो नाम आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों उसका नाम है ए रजाक। दोस्तों ए रजाक 67 परसेंट लोगों ने इन्हें सिलेक्ट किया है। दोस्तों आप इन्हें ग्रैंड लीग और हेड टू हेड टीम में शामिल करने वाले हैं। दोस्तों क्योंकि बल्लेबाजी में तो दोस्तों इनका कोई रन नहीं है, यानी कि बात करें पिछले पाँच मुकाबलों में इनकी बैटिंग ही नहीं आई है। लेकिन बात करें दोस्तों यदि बॉलिंग के नज़रिए से इनको अपन देखें तो लगातार हर मैच में ये विकेट निकाल कर दे रहे हैं। पिछले इनके द्वारा खेले गए पिछले चार मुकाबलों में इनकी प्लेइंग की बात करें, चारों मुकाबलों में इन्हें प्लेइंग मिली है और एक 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 और दो विकेट इनकी बॉलिंग से ये निकाल कर दे रहे हैं। उससे पहले दोस्तों इनको टीम ने प्लेइंग नहीं मिल पाई थी। और इसके बाद यदि बात करें अपन और रोहिणी के बारे में, दोस्तों ग्यारह परसेंट लोगों ने इन्हें सिलेक्ट किया है। आप यहाँ पर सिर्फ इन्हें ग्रैंड लीग में कैप्ट खिला रहे हैं तो दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन के रूप में ट्राई करें तो ही इन्हें टीम में खिलाएं, क्योंकि दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की हम यहाँ पर इसलिए बात कर रहे हैं सिर्फ ग्रैंड लीग में, क्योंकि पिछले पाँच से छः मुकाबले अगर इनके देखें तो दोस्तों चार मुकाबलों में बिल्कुल इन्होंने जीरो किया है। लेकिन बात करें दो मुकाबलों में दोस्तों एक में बयालीस और एक में पैंतालीस रन इनके बल्ले से निकले हैं। दोस्तों यदि ये आज चलते हैं, जैसे मान के चलो दोस्तों पिछले मुकाबले में जीरो विकेट थे, उससे पहले पैंतालीस, उससे पहले जीरो जीरो, उससे पहले दोस्तों बयालीस रन इनके बल्ले से निकले हैं। दोस्तों यदि ये आज चलते हैं, यानी ये वही वैसे प्लेयर होते हैं जो सिलेक्शन परसेंट तो उनका कम रहता है, लेकिन बात करें तो ये हमें ग्रैंड लीग में काफ़ी अच्छा मुनाफा दे सकते हैं। दोस्तों वैसे भी ग्रैंड लीग की टीम पूरी रिस्की टीम अपन मानकर चलते हैं। दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया कि हम आपसे दो क्वेश्चन पूछने वाले हैं, तो पहला क्वेश्चन आपके लिए ये आ रहा है कि दोस्तों पहला विकेट कौन से ओवर में गिरने वाला है, यानी कि दोस्तों फर्स्ट इनिंग का पहला विकेट कौन से ओवर में गिरने वाला है। और दोस्तों दूसरा क्वेश्चन, सेकंड इनिंग को क्या टारगेट मिलने वाला है। दोस्तों सेकंड इनिंग को क्या टारगेट मिलने वाला है, दोनों ही आंसर देने के हम आपको तरीके बता देते हैं। आपको कमेंट बॉक्स में जाना है और आपको लिखना है Fantasy Winning 11. दोस्तों यानी हमारे यूट्यूब चैनल का नाम लिखना है Fantasy Winning 11. और आज के मैच में दोस्तों जैसे कि आपको ऊपर दिया हुआ है बेल्जियम वर्सेस स्पेन आज का मैच है, ये इसके बाद लिखना है। इसके बाद एक नंबर डालना है और आपको जैसा भी लगता है कि पहला ओवर, दूसरा ओवर, तीसरा ओवर, दोस्तों वो ओवर आपको यहाँ पर लिखना है। और दूसरे आंसर के लिए आपको डायरेक्ट टारगेट यहाँ पर लिख देना है। और दोस्तों क्या सावधानियाँ रखनी है इसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। दोस्तों एक वीडियो में आपको एक ही कमेंट करना है आंसर से संबंधित, और दोस्तों सादा कमेंट आप कर सकते हैं लेकिन आंसर से संबंधित आपको एक ही कमेंट करना है। दोस्तों दूसरी सावधानी ये है कि आपको किसी प्रकार का एडिट कमेंट्स में नहीं करना है। जो एक बार आपने आंसर दे दिया दोस्तों वो आपके लिए अंतिम होना चाहिए। तीसरी सावधानी ये कि मैच स्टार्टिंग होने से पहले आपको ये कमेंट कर कर जाना है। और दोस्तों पेमेंट का सिस्टम हम आपको समझा देते हैं। दोस्तों आपके दोनों आंसर सही निकलते हैं तो हमारे द्वारा आपको रिप्लाई किया जाएगा और आपसे फ़ोनपे, पेटीएम और गूगल पे द्वारा दोस्तों जो भी आप चलाते हैं उसका नंबर आपसे लिया जाएगा और हमारे द्वारा डायरेक्ट आपको प्राइज़ मनी ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। दोस्तों अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ऑलराउंडर्स की। यहाँ पर दोस्तों आपको पहला नाम जो दिखाई दे रहा है दोस्तों उसका नाम है बी अजीज मोहम्मद। चौरासी परसेंट लोगों ने इन्हें सिलेक्ट किया है। दोस्तों पिछले बात करें ना चार छः मुकाबलों के बारे में, जो छः ही मुकाबले बेल्जियम ने खेले हैं उनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो छः मुकाबलों में से अब इनका पहला और दूसरा मुकाबला हुआ था, वहाँ पर इन्होंने उनतीस और छब्बीस रन बनाए थे। लेकिन उसके बाद दोस्तों एक मुकाबले में चौदह के बाद कोई भी रन इनके बल्ले से नहीं निकले हैं। और दोस्तों बात करें बॉलिंग में भी तो पहले ही मुकाबले में एक विकेट और लास्ट मुकाबला जो अभी हाल ही में खेला गया है उसमें नौ रन बनाकर एक विकेट इन्हें इन्होंने निकाल कर टीम के लिए दिया था।
दोस्तों अच्छी बात यह है कि ये टीम के लिए ओपन करने आते हैं। दोस्तों बात करें एस जकील के दोस्तों बात करें एस जकील के बारे में तो चौथे नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आते हैं। बल्ले पहला और दूसरा जो मुकाबला यानी टूर्नामेंट के शुरुआती जो मुकाबले हुए थे उनमें इनके बल्ले से 43 और 53 रन निकले थे। हालांकि विकेट दोस्तों कोई नहीं निकाल पाए, लेकिन इसके बाद इनके बल्ले से कोई रन नहीं निकले हैं और दोस्तों मात्र दो विकेट अगले चार मुकाबलों में इनकी बॉलिंग से निकले हैं, तो आप इन्हें टीम में ट्राई कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों अगले बल्लेबाज हैदर के बारे में, सतहत्तर परसेंट लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है। और दोस्तों बात करें सातवें नंबर पर ये बैटिंग करने आते हैं। काफ़ी नीचे बैटिंग आने के चक्कर में रन इनके बल्ले से इस टूर्नामेंट में नहीं निकले हैं, लेकिन विकेट की बात करें तो पिछले छः मुकाबलों में ये सात विकेट निकाल चुके हैं, यानी कंसिस्टेंट ये विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए दे रहे हैं। वहीं अगर दोस्तों बात करें हेनेसी के बारे में, बारह परसेंट लोगों ने सिलेक्ट किया है और दोस्तों बारह छः मुकाबलों में से दो मुकाबले इन्हें नहीं खिलाए हैं, चार मुकाबलों में इन्होंने चार विकेट निकाल कर दिए हैं। बल्लेबाजी काफ़ी नीचे आती है तो दोस्तों बल्ले से कोई रन इनके अभी तक नहीं निकले हैं। सबसे बड़ी पारी नौ रन की इनके बल्ले से निकली है। वहीं अगर बात करें दोस्तों सलीम के बारे में तो दोस्तों सत्तावन परसेंट लोगों ने इन्हें सिलेक्ट किया है, लेकिन बात करें तो पहले दोस्तों ये जो प्लेयर है ना, आप इन्हें बिल्कुल ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में ही आप इन्हें ट्राई करें, क्योंकि जैसा कि हमने आपको पहले एक प्लेयर के बारे में समझाया था उसी तरह इनके भी हाल यही है। दोस्तों रन बनाते हैं, लेकिन दोस्तों अभी तक पाँच छः मुकाबलों में से चार मुकाबलों में जीरो हैं और एक मुकाबले में छप्पन और एक मुकाबले में चवालीस है। बॉलिंग भी करते हैं, हालांकि विकेट अभी तक एक भी नहीं मिला है, लेकिन दोस्तों हो सकता है आज वो मुकाबला हो कि ये चालीस बयालीस रन हमारे लिए कर कर दे जाएं और एक विकेट निकाल दें। दोस्तों हमारे लिए काफ़ी शानदार ये पॉइंट्स होने वाले हैं। दोस्तों बात करें यदि बॉलिंग डिपार्टमेंट के बारे में, यहाँ पर आपको अदिल दिख रहे हैं, बारह परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है। सिर्फ पिछले मुकाबले में इन्हें एक विकेट मिला था, उससे पहले दो मुकाबले इन्हें खिलाए नहीं है, उससे पहले कोई विकेट नहीं, उससे पहले एक और उससे पहले जीरो विकेट इनके बॉलिंग से निकले हैं। वहीं अगर अगले बॉलर के बारे में बात करें दोस्तों, सेफट के बारे में 92 परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है। लास्ट मुकाबले में 28 रन के साथ साथ चार विकेट निकालकर टीम के लिए दिए थे। ये दो सौ अठहत्तर पॉइंट जो आपको दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, इनमें एक सौ बहत्तर पॉइंट लास्ट मुकाबले के ही हैं और बाकी दोस्तों एवरेज परफॉर्मेंस इनका अभी तक देखने को मिला है। दोस्तों इसके बाद नाम आता है इकरामी का। दोस्तों इकरामी पिछले मुकाबले में आठ, उससे पहले बत्तीस रन और उससे पहले इनको दोस्तों तीन मैच लगातार नहीं खिलाए हैं। दोस्तों बॉलिंग डिपार्टमेंट में ये बॉलिंग करते हैं, लेकिन अभी तक कोई सफलता इनको नहीं मिली है। वहीं अगर बात करें दोस्तों टी वाइन के बारे में, चवालीस परसेंट लोगों ने इन्हें इसलिए सिलेक्ट किया हुआ है क्योंकि दोस्तों लास्ट मुकाबले में दस रन बनाने के साथ साथ एक विकेट लिया था, उससे पहले इनको चार मुकाबले नहीं खिलाए हैं और उससे पहले जो मैच खिलाया था उसमें दो विकेट निकालकर टीम के लिए दिए दिए थे। यानी आज इनको प्लेइंग मिलती है तो आप इन्हें हेड टू हेड टीम में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। वहीं अगले अगले बॉलर महमूद के बारे में बात करें दोस्तों, पिछले मुकाबले में सात रन एक विकेट, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले दोस्तों जीरो जीरो और उससे दो पहले दो मैचों में इन्हें बैटिंग खिलाया नहीं गया है। दोस्तों आपको कैसा लगा हमारा analysis आप कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर दोस्तों नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।